पहले टेस्ट मैच में इंडियन टीम को मिली हार के बाद अब भारतीय टीम को डबल झटका लगा है और रविंद्र जडेजा इसके साथ साथ kl राहुल भी दूसरे टेस्ट मैच से बाहर हो गए हैं। दोनों ही खिलाड़ियों की अगर हम बात करें तो जो चौथा दिन था पहले टेस्ट मैच का, उस समय रविंद्र जडेजा की हैमस्ट्रिंग में कुछ प्रॉब्लम थी और kl राहुल जो है वो भी क्वाड्रिसेप्स की शिकायत से कुछ जूझ रहे थे। इस वजह से अब ये दोनों ही खिलाड़ी जो हैं वो दूसरे टेस्ट मैच में खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। बीसीसीआई ने दोनों ही खिलाड़ियों के रिप्लेसमेंट के तौर पर तीन खिलाड़ियों को टीम में शामिल किया है। सरफराज खान को टीम में जगह दी है, सौरभ कुमार को टीम में जगह मिली है और वॉशिंगटन सुंदर को भी शामिल किया गया है। पहला टेस्ट मैच हैदराबाद में खेला गया भारत और इंग्लैंड के बीच और इस टेस्ट मैच में इंडियन टीम को 28 रन से हार झेलनी पड़ी। आखिर में टेस्ट मैच जो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया था और एक समय जहां पर लग रहा था कि भारत की पकड़ इस टेस्ट मैच पर मजबूत है, उसी समय इंग्लैंड की तरफ से एक तो ऑली पोप ने इस तरह की पारी खेली कि जो पूरी भारतीय टीम है वो उनके बैकफुट पे ही नजर आई उनकी इस पारी के बाद और एक सौ छियानवे रन उन्होंने बनाए। दूसरी तरफ जो डेब्यूटेंट हार्टले, उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त गेंदबाजी की, सात विकेट झटके दूसरी पारी में और पहली पारी में उन्होंने दो विकेट चटकाए थे, तो कुल मिलाकर नौ विकेट हासिल किए और भारतीय बल्लेबाज जो हैं वो लगातार स्ट्रगल करते हुए नजर आए और इस टेस्ट मैच में रोहित एंड कंपनी को 28 रन से हार मिली और इस हार के बाद अब डबल झटका लगा है। रविंद्र जडेजा और kl राहुल दोनों ही अगले टेस्ट मैच में खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। रिप्लेसमेंट के तौर पर तीनों खिलाड़ियों को शामिल किया गया है। अब इनमें से प्लेइंग इलेवन में किस खिलाड़ी को जगह मिलती है ये देखना बहुत दिलचस्प रहेगा। वेल, आपको क्या लगता है, आप क्या प्रिडिक्ट करते हैं कि दूसरे टेस्ट मैच में इंडियन टीम की प्लेइंग इलेवन कैसी हो सकती है? Do let us know in comment section below and other sports updates के लिए देखते रहिए एनडीटीवी।